बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको चिकन भजिया बनाना सिखाऊंगी। इसे आप चाहे रमज़ान के लिए या आम दिनों में बनाइए या tea time के लिए बनाइए। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए होगा 250 ग्राम बोनलेस chicken, जिसे आप बिल्कुल छोटे छोटे क्यूब्स में काट लीजिएगा, 2 अदद अंडे, 4 टेबल स्पून भरकर बेसन, 2 टेबल स्पून सूजी, पिसी हुई हरी मिर्चें 6 अदद या 1 टीस्पून, सफ़ेद ज़ीरा मोटा मोटा दरदरा सा कुटा हुआ 1 टीस्पून, साबुत धनिया दरदरा सा मोटा मोटा कुटा हुआ 1 टीस्पून, कुटी लाल मिर्चें 1 टीस्पून, Baking powder 1 टीस्पून बिल्कुल लेवल करके, नमक हस्बे ज़रूरत, 1 अदद बारीक कटी प्याज, पुदीना बारीक कटा हुआ 2 टेबल स्पून, हरा धनिया बारीक कटा हुआ 3 टेबल स्पून। बस आपने सब चीज़ों को साथ मिक्स करना है और तेल गरम करना है और पकौड़ों की तरह फ्राई कर लेना है। तो सबसे पहले chicken में डाल लें अंडे, बेसन, सूजी, पिसी हुई हरी मिर्चें, साबुत दरदरा कुटा हुआ धनिया, दरदरा कुटा हुआ ज़ीरा, कुटी लाल मिर्चें, नमक, Baking powder, प्याज, हरा धनिया और पुदीना डालकर अच्छी तरह से मिला लें। अच्छी तरह मिलाने के बाद आप इन्हें फ्राई कर लें। गोल्डन फ्राई करने के बाद आप इन्हें निकाल लें और इसी तरह से सारे चिकन भजिए फ्राई कर लें। ऊपर आप चाहें तो थोड़ा चाट मसाला डालकर सर्व कीजिएगा।
लीजिए, ये मज़ेदार सा Chicken Bhajias तैयार है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। और जाने से पहले एक हदीस पाक शेयर करना चाहूँगी। हदीस पाक इस तरह से है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ पर शुमार करके फरमाया कि तस्बीह निस्फ मीज़ान को भर देती है और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे तौर पर पुर कर देता है, और तकबीर जो कुछ आसमान और ज़मीन के बीच है सबको भर देता है, और रोज़ा निस्फ सब्र है और पाकीज़गी आधा ईमान है। कुरान मजीद में बहुत सारे मकामात पर ज़िक्र अल्लाह के मुतल्लिक अल्लाह ताला का इरशाद है, मेरे बंदो तुम मुझे याद करो, मैं तुमको याद रखूँगा, और मेरा एहसान मानो और नाशुक्री ना करो। सुबहान अल्लाह, बंदे की इससे बड़ी सआदत और कामयाबी और क्या हो सकती है कि पूरी कायनात का खालिक व मालिक उसको याद करे और याद रखे। हदीस मुबारक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुबहान अल्लाह कहना अल्लाह ताला की अज़मत व बरतरी के इजहार का ऐसा अमल है जो निस्फ मेज़ान अमल को भर देने के लिए काफ़ी है, लेकिन ये इजहार सच्चे दिल से हुआ हो। सच्चे दिल से अल्लाह ताला की अज़मत का इकरार आदमी की ज़िंदगी को बदल सकता है, फिर उसका मीज़ान नेकियों से क्यों ना भरेगा। और अल्हम्दुलिल्लाह कहना यानी अल्लाह ताला की हम्द, जो ज़िंदगी अल्लाह की तस्बीह और हम्द व सताइश से हो वही ज़िंदगी ऐसी ज़िंदगी है जिसे कामिल ज़िंदगी कहा जा सकता है। इसलिए तस्बीह व तमहीद के सबब मीज़ान अमल का पुर हो जाना फितरी सी बात है। और तकबीर यानी अल्लाह अकबर का कहना, जिनको हकीकी समाअत हासिल है उन्हें कायनात में हर तरफ, ज़मीन में भी और आसमानों में भी तकबीर ही की गूंज सुनाई देती है। ज़मीन आसमान का हर ज़र्रा अल्लाह ताला की किबरियाई और बड़ाई की दास्तान सुना रहा है। जब कोई अल्लाह की बड़ाई का तराना गाता है तो ज़मीन व आसमान का हर ज़र्रा उसके साथ हो जाता है, गोया उसके साज़ की आवाज़ साज़े कायनात की आवाज़ से हम आहंग हो जाती है। फिर हदीस मुबारक में ज़िक्र है सब्र का। मोमिन की पूरी ज़िंदगी को हम सब्र से ताबीर कर सकते हैं। मोमिन एक ज़ाब्ता हयात का पाबंद होता है। इसका असल मकसद आखिरत की कामयाबी है। वो दुनिया में इसलिए ज़िंदा रहता है कि अल्लाह की राह में सरगर्म सफ़र हो। उसके लिए अजीम सब्र की ज़रूरत होती है। सब्र के बग़ैर ना तो आदमी अल्लाह की राह में एक कदम चल सकता है और ना उसके बग़ैर उसके किरदार और सीरत की तामीर हो सकती है।
और इस हदीस में रोज़े को निस्फ सब्र कहा गया है। मतलब ये कि जिस शख्स ने रोज़ा रख लिया उसने सब्र की तरबियत हासिल कर ली। अब ज़रूरत है कि वो इससे अपनी पूरी ज़िंदगी में फ़ायदा उठाए और अपनी पूरी ज़िंदगी को सब्र के सांचे में ढाले। जिस दिन उसकी ज़िंदगी सब्र के सांचे में ढल गई, उस दिन हम कह सकते हैं कि उसने अपने सब्र को कामिल कर लिया। उस वक्त निस्फ सब्र नहीं, उसे पूरा सब्र हासिल होगा। सब्र और रोज़ा के दरमियान एक गहरा रब्त और ताल्लुक़ पाया जाता है कि रोज़े के तसव्वुर से ही सब्र का तसव्वुर ख़ुद ज़हन में आ जाता है और रोज़े की इस हकीकत को ज़ाहिर करता है कि इसकी इब्तिदा भी सब्र है और इसकी इंतहा भी सब्र है। जो सब्र से आशना नहीं वो हकीकी साइम नहीं हो सकते, और जो हकीकी साइम बन गया उसने सब्र व इस्तिकामत की हकीकत को अपने अंदर जज़ब कर लिया है। रोज़ा और सब्र वो अमल है जिनकी जज़ा और बदला भी बेइंतहा हैं। अल्लाह ताला की फ़याज़ी का सबसे बड़ा मुज़ाहिरा इन दोनों आमाल की जज़ा पर है। रोज़ा के मुतल्लिक जैसा कि हदीस में है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि इसका बदला मैं ख़ुद दूंगा, और सब्र के मुतल्लिक अल्लाह ताला का इरशाद है, बिलाशुबा सब्र करने वालों को अजर व सवाब हिसाब व किताब के बग़ैर दिया जाएगा। और पाकीज़गी आधा ईमान है। अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह ताला तौबा करने वालों को और तहारत रखने वालों को, यानी अंदरूनी एतबार से और ज़ाहिरी एतबार से अपने आप को पाक रखने वालों को पसंद करता है। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।